Hello guys, welcome to our YouTube channel. हम स्टार्ट कर रहे हैं अब नेक्स्ट सिक्स्थ क्वेश्चन से आगे सेवन्थ क्वेश्चन एक्सरसाइज 12.3 की। तो सेवन्थ क्वेश्चन क्या कहता है, find the vector in the direction of the vector minus I cap plus 2j cap plus 2k cap that has magnitude 7 unit. हमें एक ऐसा वेक्टर फाइंड आउट करना है इस वेक्टर की डायरेक्शन में जिसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, 7 यूनिट होगा। तो सीधा तो हम ऐसे वेक्टर बना नहीं सकते कि भी ऐसा वेक्टर बना दिया जाए जिसका मैग्नीट्यूड 7 यूनिट हो। तो कैसे बना सकते हैं, हम ऐसे बना सकते हैं कि इस वेक्टर की डायरेक्शन में हमें फाइंड आउट करना है जो वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड 7 यूनिट होना चाहिए। तो इसकी डायरेक्शन में हम एक यूनिट वेक्टर फाइंड आउट कर लेते हैं। तो यूनिट वेक्टर फाइंड आउट करने के बाद यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना होता है, 1। उसको किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, 7 यूनिट से। 7 यूनिट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड 1 होता है, और जो यूनिट वेक्टर आ जाएगा 7 से मल्टीप्लाई करने के बाद एक नया वेक्टर आएगा, उसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, 7 यूनिट हो जाएगा। ये वही बात है जैसे मान लिया हमारे पास 13 है, 13 को हमें 7 बनाना है तो कैसे बनाएंगे, पहले 13 को 13 से डिवाइड करना पड़ेगा तो कैंसिल आउट हो गया, 1 आ जाएगा। अब 1 को 1 आने के बाद 1 को 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 13 का 7 बन गया। वही बात है, इस वेक्टर का हमें क्या बनाना है, ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड 7 यूनिट हो। तो कैसे बनेगा, इस वेक्टर का पहले यूनिट वेक्टर बना लेंगे जिसका मैग्नीट्यूड 1 होगा, बाद में उसको 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो वेक्टर आ जाएगा जिसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, 7 यूनिट। तो चलिए करते हैं, इस वेक्टर को मान लेते हैं ए वेक्टर, कितना है, minus I cap plus 2j cap plus 2k cap. अब इसका यूनिट वेक्टर बनाने के लिए इसका मैग्नीट्यूड चाहिएगा तो मैग्नीट्यूड निकाल लेते हैं। Magnitude of vector A is equal to कैसे निकलता है, अंडर the root जो भी कोफिशिएंट है आई जे के कैप के उनके स्क्वायर को ऐड कर देंगे। आई कैप का कोफिशिएंट कितना, -1, -1 का स्क्वायर 1, प्लस जे कैप का कोफिशिएंट 2, 2 का स्क्वायर 4, प्लस के कैप का कोफिशिएंट 2, 2 का स्क्वायर भी 4। तो 4 प्लस 4 8 प्लस 1 कितना हो गया, अंडर the root 9, 9 का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा, 3। ये आ गया हमारे पास मैग्नीट्यूड। अब यूनिट वेक्टर ए कैप हो जाएगा, क्या होता है, जो भी वेक्टर गिवन है डिवाइड बाय उसका मैग्नीट्यूड, क्या आ जाएगा हमारे पास, यूनिट वेक्टर निकल के आ जाएगा। तो वेक्टर क्या है हमारे पास, minus I cap plus 2j cap plus 2k cap divide by उसका मैग्नीट्यूड कितना है, 3। तो ये हमारे पास आ गया यूनिट वेक्टर। अब हमें एक ऐसा वेक्टर निकालना है जिसका मैग्नीट्यूड 7 यूनिट हो, तो 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे वो वेक्टर आ जाएगा। Vector that has magnitude 7 unit, vector that has magnitude 7 unit। तो इसकी 7 से मल्टीप्लाई करवा देंगे, 7/3 इंटू जो वेक्टर है वो लिख देंगे minus I cap plus 2 j cap plus 2 k cap। अब हमारे पास ये वो वेक्टर आ गया जिसका मैग्नीट्यूड 7 यूनिट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते। नेक्स्ट है eighth question, calculate the modulus and unit vector of the sum of vectors। तीन वेक्टर में गिवन है, इनके सम के अलोंग हमें एक, इनके सम का हमें एक यूनिट वेक्टर फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले इनका सम निकालेंगे, फिर बाद में इनका यूनिट वेक्टर जो भी सम आएगा उसका। तो तीनों वेक्टर को मान लेते हैं हम, ए वेक्टर मान लेते हैं पहले को I cap plus 4 j cap plus 2 k cap। Second को बी वेक्टर मान लेते हैं 3 I cap minus 3 j cap plus 2 k cap, sorry plus नहीं माइनस है, माइनस 2 के कैप। और लास्ट को सी वेक्टर मान लेते हैं minus 2 i plus 2 j minus 2 i cap plus 2 j cap plus 6 k cap। तीनों वेक्टर का हमें क्या फाइंड आउट करना है, सम फाइंड आउट करना है। पहले तो unit vector of the sum of vector, तो इनका सम निकालेंगे, फिर बाद में यूनिट वेक्टर निकालेंगे। A vector plus B vector plus C vector, तीनों का सम लिख देते हैं I cap plus 4 j cap plus 2 k cap plus 3 i cap minus 3 j cap minus 2 k cap minus 2 i cap plus 2 j cap plus 6 k cap। तीनों वेक्टर्स को हमने सम में लिख दिया। अब तीनों को ऐड कर देते हैं, plus I cap plus 3 i cap कितने हो गए 4 आई कैप और माइनस 2 आई कैप। 4 आई में से 2 आई कैप माइनस हो गए तो कितने बच गए हमारे पास 2 आई कैप, प्लस के 4 जे कैप और माइनस के 3 जे कैप, प्लस के 4 जे में से 3 जे माइनस हो जाएंगे, प्लस का जे कैप बच गया। J cap plus 2 j cap कितने हो गए हमारे पास प्लस के 3 जे कैप। अब नेक्स्ट है ए वाले देखते हैं, प्लस का 2 के कैप है और माइनस का 2 के कैप, तो प्लस के 2 में से माइनस के 2 0 बच जाएगा और प्लस में 6 के बच जाएगा, ये प्लस के 6 के कैप। तो ये आ गया हमारे पास सम ऑफ वेक्टर्स। इसके अलावा हमें क्या फाइंड आउट करना है, यूनिट वेक्टर। तो पहले इसका मॉडुलस निकालना पड़ेगा, A vector plus B vector plus C vector का मॉडुलस। मॉडुलस कैसे निकालते हैं, अंडर the root जो भी आई जे के कोफिशिएंट उनका स्क्वायर करके ऐड कर देंगे। स्क्वायर करेंगे 2 का प्लस 4 हो जाएगा, 3 का स्क्वायर प्लस 9 हो जाएगा, 6 का स्क्वायर प्लस 36 हो जाएगा। तो कितना आ गया हमारे पास 36 प्लस 9 प्लस 4 कितना आ गया, अंडर the root 49। 49 का स्क्वायर रूट हम सबको पता है कितना हो जाएगा 7।
तो अब मैग्नीट्यूड भी आ गया, अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, यूनिट वेक्टर। जो सम आया है vectors का उसका यूनिट वेक्टर। तो जो भी वेक्टर है उसका डिवाइड में क्या कर देंगे, उसका मैग्नीट्यूड कर देंगे, तो यूनिट वेक्टर आ जाएगा। 2 i cap plus के 3 j cap plus के 6 के कैप और डिवाइड में क्या कर देंगे, इसका मैग्नीट्यूड 1/7। तो ये आ गया हमारे पास unit vector of the sum of these three vectors। और शुरू में कैलकुलेट the modulus, modulus निकालने के लिए बोला था, तो यूनिट वेक्टर निकालेंगे तो सीधी सी बात है मॉडुलस भी निकालना पड़ेगा, तो मॉडुलस 7 यूनिट हमने निकाल ही लिया। तो ये हो गया हमारा 8th question का आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास 9th question. If the position vector A of the point 5, n is such that magnitude of A vector is 13, find the value of n. हमें एक पोजीशन वेक्टर दिया गया है A और उसके पॉइंट दिए गए 5, n, उसका मैग्नीट्यूड दिया गया है 13। हमें जो n given है इन पॉइंट्स के अंदर उसकी वैल्यू निकालनी है। तो जो चीज गिवन है उसका यूज करेंगे। मैग्नीट्यूड दे रखा है तो मैग्नीट्यूड का यूज करेंगे। सबसे पहले उसका पोजीशन वेक्टर लिख लेते हैं पॉइंट्स का। अगर पॉइंट्स दे रखे हैं उनका पोजीशन वेक्टर कैसे लिखना है ये प्रीवियस वीडियोस के अंदर हम बता चुके हैं। तो ए वेक्टर किसके इक्वल आ जाएगा, 5 के साथ क्या लगा देंगे आई कैप, प्लस एन के साथ क्या लगा देंगे j cap, 5 i cap plus n j cap, ये उसका पोजीशन वेक्टर हो जाएगा 5, n का। अब ए वेक्टर का क्या दिया गया है मैग्नीट्यूड, तो इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकाल के 13 के इक्वल रख देंगे। मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर कितना आ जाएगा, अंडर the root 5 का स्क्वायर 25 प्लस एन का स्क्वायर एन स्क्वायर। ये आ गया हमारे पास ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड। अब ये मैग्नीट्यूड कितना दिया गया 30, magnitude of A is equal to 30, तो इसको इसके इक्वल रख देंगे under the root 25 plus n square is equal to 30। Root हटाने के लिए स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड कर देंगे, स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड कर देंगे तो स्क्वायर से ये स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, कितना बच जाएगा 25 plus n square is equal to 13 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 169। अब हमें एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी तो 25 को इस साइड ले जाएंगे, n square is equal to 169 minus 25, 169 में से 25 माइनस हो जाएंगे तो कितना बच जाएगा हमारे पास n square is equal to 144। अब हमें n की वैल्यू फाइंड आउट करनी तो रूट लगा देंगे, स्क्वायर रूट कर देंगे दोनों साइड तो प्लस माइनस का साइन आ जाएगा, स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, n is equal to 144 किसका स्क्वायर रूट होता है आप सभी को पता है 12 का होता है, तो प्लस माइनस 12 n की वैल्यू आ गई। ये भी इजी सा क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 10वां question, write the direction ratios of the vector I cap plus 2j cap plus 3k cap and hence find its direction cosine. तो वेक्टर लिख लेते हैं, ए वेक्टर मान लेते हैं इसे, a vector is equal to I cap plus 2j cap plus 3k cap। तो प्रीवियस वीडियो के अंदर हम बता चुके हैं कि डायरेक्शन रेशो एक वेक्टर के कैसे फाइंड आउट करते हैं, और साथ ही हमने बताया कि डायरेक्शन कोसाइन कैसे फाइंड आउट करते हैं, डायरेक्शन रेशो क्या होता है और डायरेक्शन कोसाइन क्या होता है। तो अब देखिए, डायरेक्शन रेशोज तो बस आई जे के के कोफिशिएंट होते हैं। Direction ratios of vector A क्या हो जाएंगे, डायरेक्शन रेशो कैसे लिखते हैं, ये सिंबल लगाते हैं, फिर आई जे के के कोफिशिएंट क्या क्या है, 1 2 3। तो ये है हमारे पास इस वेक्टर के डायरेक्शन रेशो। अब डायरेक्शन कोसाइन कैसे लिखेंगे, डायरेक्शन कोसाइन लिखने से पहले हमें इस वेक्टर का यूनिट वेक्टर फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो for direction cosine we have to find out unit vector of vector A। तो A का यूनिट वेक्टर क्या हो जाएगा, A cap is equal to vector A divide by उसका मैग्नीट्यूड। तो पहले वेक्टर A का मैग्नीट्यूड निकाल लेते हैं। A vector का मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, आई जे के के कोफिशिएंट का स्क्वायर करके ऐड कर देंगे रूट के अंदर। ये तो हमने बहुत बार कर लिया। आई कैप का कोफिशिएंट का स्क्वायर 1 प्लस 2 का स्क्वायर 4 प्लस 3 का स्क्वायर 9, तो 9 प्लस 4 13 प्लस 1 अंडर the root 14 हमारे पास क्या आ गया, इसका मैग्नीट्यूड आ गया। अब यूनिट वेक्टर फाइंड आउट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, a cap is equal to जो भी वेक्टर है डिवाइड में उसका मैग्नीट्यूड लिख देंगे। वेक्टर क्या है, I cap plus 2 j cap plus 3 k cap divide by उसका मैग्नीट्यूड अंडर the root 14। अब इस 14 रूट 14 को इसके बाई में अलग लिख सकते हैं, इसके बाई में अलग और इसके बाई में अलग लिख सकते हैं। तो 1 by root 14 I cap plus 2 by root 14 j cap plus 3 by root 14 k cap, ये हमारा आ गया यूनिट वेक्टर। अब यूनिट वेक्टर निकालने के बाद में जो आई जे के कैप के कोफिशिएंट होते हैं वही direction cosine of a vector होते हैं। तो डायरेक्शन कोसाइन क्या लिखेंगे हम, direction cosine is equal to वही साइन लगाएंगे जो डायरेक्शन रेशो के लिए लगाया है, और आई जे के कैप के कोफिशिएंट लिख देंगे यूनिट वेक्टर निकालने के बाद 1 बाई रूट 14, 2 बाई रूट 14 और 3 बाई रूट 14।
ये आ गए हमारे direction cosine of this vector. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है 11th question देखते हैं। अब 11th question है, हमारे पास तीन पॉइंट गिवन है ए बी और सी, और इन पॉइंट्स को हमें कोलिनियर प्रूफ करना है। तो पिछली एक्सरसाइज के अंदर हम पढ़ चुके हैं कोलिनियरिटी कैसे प्रूफ करते हैं, कोलिनियर क्या होता है। कोलिनियर वो पॉइंट्स होते हैं जो एक ही लाइन के ऊपर होते हैं। vectors के अंदर कोलिनियरिटी को कैसे प्रूफ करेंगे, इन तीन पॉइंट्स में से कोई भी दो वेक्टर बना लेंगे। जैसे एक वेक्टर ए बी बना लेंगे और एक वेक्टर ए सी बना लेंगे, और फिर एक पैरेललिज्म की कंडीशन होती है, उस कंडीशन को हम सेटिस्फाई करवाएंगे, फिर इनके अंदर एक कॉमन पॉइंट होगा। वही कॉमन पॉइंट होने के कारण ये वेक्टर क्या हो जाएंगे, कोलिनियर। देखिए कैसे करेंगे हम, पहले एक वेक्टर बना लेते हैं ए बी वेक्टर। अगर दो पॉइंट्स गिवन हो उनका वेक्टर कैसे बनाते हैं पोजीशन वेक्टर से, वो भी हमने सीखा है। इसमें से ये माइनस कर देंगे, position vector of B minus position vector of A. A B vector कैसे निकालते हैं, position vector of B minus position vector of A। तो पोजीशन वेक्टर लिखने की बजाय मैं सीधा आपको निकाल के दिखा देता हूँ। A B vector is equal to 1 minus 3 कितना हो जाएगा, माइनस का 2 आई कैप, और 1 माइनस में माइनस का 2, 1 माइनस में माइनस का 2 तो प्लस का 2 हो जाएगा, 2 और 1 कितने हो जाएंगे, प्लस के 3 जे कैप, और 1 माइनस 4 कितना हो जाएगा, माइनस के 3 के कैप। ये बी वेक्टर आ गया हमारे पास। अब ए सी वेक्टर और निकाल लेते हैं कि ए सी वेक्टर कैसे आएगा, position vector of C minus position vector of A। Position vector of C minus 1 minus 3 कितना हो जाएगा, माइनस के 4 आई कैप, 4 माइनस में माइनस का 2, 4 माइनस में माइनस का 2 मतलब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 4 प्लस 2 कितना हो जाएगा, प्लस का 6 जे कैप, माइनस के 2 माइनस के 4 कितने हो जाएंगे, दोनों माइनस के ऐड हो जाएंगे, माइनस का 6 के कैप। तो ये हमारे पास आ गया एसी वेक्टर। एसी वेक्टर में से अगर 2 बाहर कॉमन ले लेते हैं तो अंदर क्या बच जाएगा, माइनस का 2 आई कैप प्लस का 3 जे कैप और माइनस का 3 के कैप। अब अगर हम देखते हैं तो यही वैल्यू किसकी है, ए बी वेक्टर की भी। तो ए सी वेक्टर को हम किसके इक्वल लिख सकते हैं, 2 टाइम्स ऑफ ए बी vector. अब हमने आपको एक कंडीशन करवाई थी, अगर दो वेक्टर पैरेलल हैं ए बी वेक्टर और दूसरा वेक्टर कोई वेक्टर मान लिया एसी लिया हमने तो एसी ले लेते हैं, एसी वेक्टर पैरेलल है तो एसी वेक्टर क्या होगा, m times of A B vector होगा, where m is any scalar.
Here m is any scalar. तो ये किसकी कंडीशन है, पैरेललिज्म की कंडीशन। अगर कोई भी दो वेक्टर पैरेलल होंगे तब ये होता है। तो इस हिसाब से AC vector AB के पैरेलल हो गया, लेकिन पैरेलल अगर दो वेक्टर हैं या दो कोई भी लाइन पैरेलल है तो उनके अंदर कोई भी कॉमन पॉइंट नहीं होता। लेकिन इन वेक्टर के अंदर ए तो कॉमन पॉइंट है, ए कॉमन पॉइंट है, इसका मतलब क्या है, ए बी सी तीनों पॉइंट क्या है, एक ही लाइन के ऊपर है। कॉमन पॉइंट तो तभी आएगा ये लाइन कहीं पे इंटरसेक्ट करेंगे या तीनों पॉइंट एक लाइन के ऊपर होंगे। तो इसे कैसे लिखेंगे, AC vector and AB vector are parallel but A point is common in both, so A, B and C points are collinear. तो ये पॉइंट्स क्या हो जाएंगे, कोलिनियर प्रूफ हो जाएंगे। तो ऐसे कोलिनियरिटी प्रूफ करते हैं, पिछली एक्सरसाइज के अंदर भी हम करके आए हैं। अब नेक्स्ट 12 क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अब अगला क्वेश्चन हमारे पास 12 question, the position vector of the point A B C and D are this, this and this, so line A B and C D are parallel. Position vector given हमें 4 पॉइंट्स के, और 4 पॉइंट से जो दो लाइन बनेंगी ए बी और सी डी, वो लाइन पैरेलल होंगी। हमें ये चीज शो करनी है। तो एक डायग्राम बना लेते हैं। ये पॉइंट हो जाएंगे 4 A B C D मान लिया। तो ये जो दोनों लाइन है ए बी और सी डी, ये हमें पैरेलल प्रूफ करनी है। चारों पॉइंट के पोजीशन वेक्टर हमें गिवन। तो पैरेलल कंडीशन हमें पिछले क्वेश्चन के अंदर हमने करी है। अगर ए बी पैरेलल होगा सी डी की तो क्या होगा, सी डी या फिर ए बी क्या होंगे, C D is equal to m times of A B होगी, where m is any scalar. या दो वेक्टर होंगे, मान लिया C D vector A B vector, तो m times of A B vector होगा सी डी, तभी पैरेलल आएंगे। तो दोनों वेक्टर को निकाल लेते हैं और देखते हैं पैरेलल आएंगे या नहीं आएंगे। सबसे पहले कौन सा वेक्टर निकालते हैं, A B। A B vector कैसे निकलेगा, अभी अभी किया है, position vector of B minus position vector of A। अब पोजीशन वेक्टर ऑफ बी हमें क्या गिवन है, बी पॉइंट के पोजीशन वेक्टर हैं, ये है ए और ये है B। Position vector of B minus position vector of A, तो 5 में से 4 माइनस हो जाएंगे। ए बी वेक्टर किसके इक्वल आ जाएगा हमारे पास, 5 में से 4 माइनस हो गए तो आई कैप 2 में से 3 माइनस हो गए तो माइनस के जे कैप, और 2 में से माइनस के माइनस के माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ पे 2 प्लस 1 कितना हो जाएगा प्लस के 3 के कैप। ये भी वेक्टर आ गया। अब नेक्स्ट निकालेंगे C D vector. C D vector कैसे आएगा, वही position vector of D minus position vector of C, बार बार लिखने की जरूरत नहीं है। पोजीशन वेक्टर ऑफ डी क्या है, ये है, और पोजीशन वेक्टर ऑफ सी के क्या है, ये। तो 4 माइनस 2 कितना हो जाएगा प्लस के 2 आई कैप, माइनस के 4 और माइनस माइनस करेंगे तो यहाँ पे प्लस का 2 हो जाएगा, माइनस के 4 में से प्लस का 2 माइनस होगा तो कितने बच जाएंगे माइनस के 2 जे कैप, और प्लस के 3 और माइनस माइनस प्लस प्लस के क्या हो जाएंगे 3 और 3 6 हो जाएंगे, क्योंकि माइनस कर रहे हैं तो वहाँ पे भी नेगेटिव ऑलरेडी है प्रेजेंट, तो 3 में से 3 माइनस करेंगे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 3 और 3 कितने हो जाएंगे प्लस के 6 के कैप। तो ये आ गया हमारे पास सी डी वेक्टर। तो C D vector is equal to, अब वही अगर यहाँ से 2 कॉमन ले लेते हैं तो कितना बच जाता है I cap minus j cap plus 3 बच जाएगा, यहाँ पे 2 कॉमन लेने के बाद प्लस के 3 के कैप। तो i minus j plus 3 की यही वैल्यू किसकी है, ए बी वेक्टर की है। तो सी डी वेक्टर किसके इक्वल आ गया 2 times of A B vector, where 2 is any scalar। यही पैरेललिज्म की कंडीशन, अगर दो वेक्टर पैरेलल होंगे तो m times होगा एक वेक्टर दूसरे। तो सी डी क्या हो गया 2 टाइम्स ऑफ ए बी, और यही कंडीशन है पैरेलल की। If CD parallel to vector AB then CD is equal to m times of vector AB, where m यहाँ पे कितना है, m is equal to 2 है, जो स्केलर मल्टीपल हमारे पास आया है। तो इससे क्या प्रूफ हो गया, सो लिख देंगे नीचे, so CD and AB are parallel lines. तो ये हमारा 12th question हो गया, एक्सरसाइज होगी कंप्लीट। जो नया एडिशन है एलिमेंट्स का उसके अकॉर्डिंग उसके अंदर 12 ही क्वेश्चन है, और आपके सिलेबस में भी यही 12 क्वेश्चन है। तो अगर आप एक्स्ट्रा करना चाहते हो तो कर सकते हो नॉलेज के लिए, लेकिन सिलेबस के अंदर ही 12 क्वेश्चन जो हमने वीडियोस के अंदर करवाए हैं। और आप चाहें तो बाकी के जो एक्स्ट्रा जो पुराने मैथ हैं, एलिमेंट के पुराने एडिशन हैं, उनके अंदर जो क्वेश्चन दिए गए हैं वो स्किप भी कर सकते हैं। तो एक्सरसाइज हुई कंप्लीट। अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर अगली एक्सरसाइज करेंगे, तब तक के लिए thank you.